नमोस्तु महाराजी नमोस्तु महाराजी नमोस्तु महाराजी निमाण की वीशन गर्वी में 46 डिगरी टेम्पेचर में इत्ता परिसर सेतेव इत्ते सरस सहल आपकी तपस्ट्या वंधनी है महाराजी महराजी छोटी सी शंका है निंदा मांसिक विक्रती है संसार का प्राणी सक्कर की मिठास में जित्ता अननदित नहीं होता उतना निंदा रस्पान में अननदित होता है किन्तो आनन जीवन के सच्चे आनन को डुबो देता है फिर भी आज प्राणी इसलिए दुगी है कि सामने वाला सुखी क्यों है हम प्रनिंदा से केसे बचें क्रपिया समाधान की जी लेखें मनुष के एक बहुत बड़ी दुरबलता है प्रनिंदा की और आपने बिल्कुर ठीक है आपने अनभव किया होगा कोई अगर बड़े से कोई अभिवादन करता है तो आप कहते हैं खुस रहो खुस रहो कहते सब है लेकिन खुस रहा देखनी पाते है ये मन की इरिशा मनुष को निंदा की और बिवित्त करती है औरों की निंदा से बचने के लिए कुछ बाते आप सबसे कह रहा हूँ निंदा का कृत्त बड़ा निंदनी कृत्त है इससे हमें बचना चाहिए पर ये कौन करता है इसके पीछे जो खास कारण है वो भी हमें पहले समझना चाहिए ओच्छी मान सिक्ता हमें निंदा की और प्रवित्त करती है अहमन्यता खुद को बड़ा मानने की प्रवित्ती दूसरे की निंदा की और दोलती है शिद्रान वेशी प्रवित्ती दोस्दर्शन की व्रित्ती हमें निंदा की और ढखेलती है हम उनकी तरब देख लेते हैं और नकालात्मकता जिसके अंदर ज्यादा होती है वो भी निंदा की ओर बढ़ते हैं। अगर हम औरों की निंदा से बचना चाहते हैं तो गुनग रही दिश्टी रखें। प्रशंसा करने की आदत डालें। किसी की भी अच्छाई हो तो उसकी तुरत प्रशंसा करें। कोई भी गुन दिखें तो उनके प्रतिहम गुनों को ध्यान में रखें। तीसरी बात हम अपनी लाइन को लंबी करने की कोशिश करें। दूसरे की लाइन को काटने में अपनी शक्ती न लगाएं। और हमेशा शकरत मक्सूचे तो हम निंदा जैसे दोश ये अपने आपको बचा सकते हैं।